हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। आज की इस नई वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Solar Charging Controller के बारे में। Solar Charging Controller क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि रात भर लाइट रही और हमारी बैटरी फुल चार्ज है मॉर्निंग में, और मॉर्निंग में धूप निकलने के बाद हमारा पैनल जो लगा होता है वो बैटरी को चार्ज करने लगता है और बैटरी फुल चार्ज होने के बाद भी चार्ज होती रहती है और इस प्रोसेस के कारण हमारी बैटरी खराब हो जाती है। उस चार्जिंग को कट करने के लिए एक Solar Charging Controller होता है जो बैटरी जब फुल होती है तो उसके सोलर की चार्जिंग को कट कर देता है और हमारी बैटरी को खराब होने से बचा लेता है। ये होता है Solar Charging Controller का काम। अब मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कि कितने वाट इस पे सोलर पैनल लगा सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं, और दोस्तों इसका चार्जिंग कट करने का और चार्जिंग करने का किस टाइम क्या मतलब होता है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में पता चलने वाला है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये Eastman कंपनी का Solar Charging Controller है जो 12 वोल्ट पे भी काम करेगा और 24 वोल्ट पे भी काम करेगा। आपको कुछ भी नहीं करना है। 12 वोल्ट का पैनल है तो 12 वोल्ट पे लग जाएगा, 24 वोल्ट का पैनल है तो 24 वोल्ट पे लग जाएगा। लेकिन अगर 12 वोल्ट का पैनल है तो एक बैटरी पर ही लगेगा और 24 वोल्ट का पैनल है तो दो बैटरी पर ही लगेगा। ये बात का ध्यान रखना। कुछ लोग क्या चाहते हैं, क्या कहते हैं कि दो एक बैटरी है, 24 वोल्ट का पैनल है, ये कंट्रोलर लगाने के बाद चार्जिंग जो है वो 12 वोल्ट में जाएगी, ऐसा नहीं होगा। तो इस वीडियो को देख, देखते रहिए, अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। तो हमारी इन्वर्टर बैटरी की शॉप है, जो भी नॉलेज आप लोगों को देता रहता हूं अपने चैनल पर, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं Solar Charging Controller. ये जो है वो Eastman का है, इस पे लिखा है solar charge controller S C C बीस एम्पियर बारह volt and चौबीस volt with LCD display. ये डिस्प्ले इस पे सारा कुछ बताएगा, इस पे क्या क्या लिखा हुआ है, बैटरी वोल्ट भी दिखा रहा है, चार्जिंग एम्पियर 11.4 एम्पियर, ठीक है। ये बॉक्स हो गया। इस पे अगर हम रेट वगैरह की बात करें तो इस पे रेट लिखा हुआ है दोस्तों, रेट इस पे लिखा है दो हजार पचानवे रुपए, ठीक है। हमने इसको बाहर निकाला, बाहर निकालने के बाद सबसे पहले यहाँ पर हम इसकी सेटिंग को समझ लेते हैं। यहाँ पर पैनल बना हुआ है और पैनल का प्लस लग जाएगा, पैनल का माइनस लग जाएगा। इसमें यहाँ से हम तार डालेंगे और यहाँ पे तार डालने के बाद इसको ऊपर से कस देंगे पेचकस के सहायता से। उसके बाद पैनल के तार डायरेक्ट इसमें आएंगे और एक तार लेकर, दो तार लेकर यहाँ पर प्लस यहाँ पर माइनस, दो टुकड़े लगाकर यहाँ से बैटरी में हम कनेक्शन कर देंगे और इसके अलावा कुछ नहीं करना है। मोबाइल चार्जिंग करना है तो यहाँ पर हम अपनी डाटा केबल लगा के फोन चार्ज कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद हमारी कितने एम्पियर चार्जिंग आ रही है, बैटरी कितने परसेंट चार्ज है, बैटरी में कितने वोल्ट है, ये सारा कुछ हमारे डिस्प्ले में पता चलता रहेगा इस कंट्रोलर में। और बहुत सारे कंट्रोलर में ऐसा सिस्टम नहीं होता है। ये दोस्तों है बीस एम्पियर का, बीस एम्पियर का। इसका मतलब भी मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं ताकि आपको किसी तरह का कोई भी दिक्कत ना आए। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसका क्या, तो 100 वाट का पैनल मैं यहाँ पर लिख के समझाता हूं आपको, फोन थामे हुए हूं।
100 वाट का पैनल जो चार्जिंग करता है वो 5 से 6 एम्पियर चार्जिंग करता है, ठीक है। और एक सौ पैंसठ वाट का 7 से 9 एम्पियर चार्जिंग करता है। तो यहाँ पर 300 साढ़े तीन सौ वाट तक हम पैनल इस पर लगा सकते हैं, जिसकी चार्जिंग एम्पियर 18 से 19 एम्पियर तक होती है। अब दोस्तों होता क्या है कि ये तो हो गया 12 वोल्ट का सिस्टम, लेकिन अगर हम दो पैनल 24 वोल्ट का लगाते हैं तो इस पे हम 600 वाट भी कर, कर सकते हैं, क्योंकि उसकी चार्जिंग फिर कम आएगी और हम अधिक पैनल लगा सकते हैं 24 वोल्ट में। दोस्तों और ये जो है 100 वाट के पैनल से लेके 50 वाट के पैनल से लेके 300 वाट 12 वोल्ट में लगा सकते हो और 300 वाट से लेके 600 वाट 24 वोल्ट में लगा सकते हो। ये इस Solar Charge Controller का काम है। आप लोग अगर कमेंट करोगे तो मैं आपको 50 वाट सोलर पैनल का, 100 वाट सोलर पैनल का और 110 वाट सोलर पैनल का चार्जिंग का कंट्रोलर दिखाऊंगा, जिसका रेट बहुत कम है। इस पैनल, इस कंट्रोलर का रेट 750 रुपए है, जो बहुत अच्छा रेट है, जिसकी थ्री मंथ्स की वारंटी भी मिल जाएगी आपको। कोई भी फॉल्ट आएगा, जलने, जल, जलना नहीं चाहिए, और कोई फॉल्ट आएगा तो आपको नया भी मिल सकता है। वीडियो अच्छी लगी तो जरूर लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।